आप अपनी बुक होगा बोलिए और देखिए रोहित वांटेड ए बेबी ब्रदर और सिस्टर तो प्ले विद तो रोहित एक ब्रदर या सिस्टर चाहता है जो उसके साथ खेल सके तो उसके पेरेंट्स डिसाइड़ तो उसके पेरेंट्स ने क्या डिसाइड किया तो adopt a baby girl तो उनकी parents ने सोचा कि हम एक baby girl को adopt कर लेते हैं from an orphanage adoption is a process by which people can take a child who is not born to them as their own son or daughter तो adoption adoption एक process है adoption एक process है कैसा process है जिसमें people किसी भी child को लेते हैं from the large homes जहां पर बहुत सारे children एक साथ रहते हैं उसे हम क्या बोलते हैं orphanage बोलते हैं वहां से किसी भी child को adopt कर सकते हैं who is not born to them जो उन्होंने born नहीं किया है उसे son or daughter को adopt कर सकते है तो एक ऐसा home है जहां पर children रहते हैं बहुत सारे जिनके parents नहीं होते जो अपने parents को खो चुके होते हैं lost वहां पर रहते हैं अपना ध्यान रखते हैं उनका ध्यान रखा जाता है वहां पर इन अपनिस रोहिद पेरेंट्स मेट आ वन ययर ओल्ड गर्ल नेम मोना तो वहां पर गई रोहिद के पेरेंट्स वहां पर वह किस से मिले better नेम मोना मोना से मिले वह तो वो उसे घर लेकर जाना चाहते थे रोहित की सिस्टर बना कर तो रोहित की पेरेंट्स ने कुछ मन्त के बाद जो भी फोर्मलिटिस होती है तो वो सब फिल की फोर्म में सब फोर्म को फिल किया और मोना को घर ले गए उसे अड़ोप्ट कर लिया उन्होंने रोहित वोज वेरी हैपी टू मेट हीज यंगर सिस्टर तो रोहित बहुत खुश था आपनी यंगर सिस्टर को मिलकर मोना वाज नोट दी बाइ लोजिकल चाइल्ड ओफ रोहित फादर एक्चल में जो मोना है रोहित के फादर की चाइल्ड नहीं थी उन्होंने उसे अड़ोप्ट किया है उसे फैमिली में बहुत प्यार किया जाता है उसकी कियर की जाती है कि हम किसी भी चाइल्ड को अड़ोप्ट कैसे कर सकती है लाइक रोहित के फादर और मदर ने अड़ोप्ट किया कहां से अड़ोप्ट किया ओफिनल्स एक होम है लार्ज होम जहां पे बहुत सारे चिल्डरन रहते हैं जिनके पेरेंस नहीं होते हैं जैसे ही बेबी शार्क बोन होता है तो वो अपना ध्यान रखता है जो मदर है उनकी अपने बेबी को छोड़ देती है तो फाइंड फूट एंड टेक केर अफ इट्सेल्फ सून आफ्टर इट्स बोन ताकि वो अपना ध्यान खुद रख सके तो इस इस फोर यूर नोलेच आपने अपने माइन में रखनी है यह बात तो स्टूडेंट्स और चैप्टर इज रैप अप अब बेबी कम्स हूम हमने क्या स्टडी किया रीप्रोड़क्शन ओके वट इसी मीनिंग ओफ रीप्रोड़क्शन All living beings give birth to young ones of their kind जितने भी living beings हैं वो birth देते हैं, जनम देते हैं जैसे mammals हैं, babies को birth देते हैं Some animals, birds and insects lay eggs वो eggs के थूँ birth देती हैं Next, today we discuss about Next, our process is adoption It means taking a child not born to oneself as one's son or daughter So, इस process में किसी भी child को adopt करते हैं son को adopt कर सकते हैं, daughter को adopt कर सकते हैं An orphanage is a place where for children who don't have parents यह एक ऐसा place है, home है जहां पे बहुत सरे children रहते हैं, जिनके parents नहीं होते हैं Such children are adopted and become part of some families तो कुछ families क्या करती हैं, वहां से children को adopt कर लेते हैं और वो उस family का part बन जाते हैं, उन्हें बहुत love दिया जाता है, उनकी care की जाते हैं Okay students, so this is about our chapter A baby comes home Okay, तो हमारा chapter finished हो गया है Okay, in next video we'll do exercise of our chapter Okay, next video में हम इसकी exercise करेंगे, question answer करेंगे Okay, I hope students you got it, you have to read this आपने इस अच्छे से read करना है Okay, thank you students